Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ आलू की एक चटपटी और बहुत ही टेस्टी लाजवाब सब्ज़ी। जब कभी घर पे कोई हरी सब्ज़ी ना हो या फिर आप हरी सब्जियाँ खाकर उब चुके हैं तो इस आलू की टेस्टी और चटपटी सब्ज़ी को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू लिए हैं। आलू को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और उनके छिलकों को उतार लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो आपकी आलू जो है वो ना ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा छोटी। मीडियम साइज़ की आलू को लेना है। अब इसे हम कट करेंगे। तो देखिए इस सब्ज़ी को बनाने के लिए इसे इसी तरह से कटिंग करनी है। देखिए इस साइज़ में इसे कटिंग करना है। इसे ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है, वरना ये जब ये सब्ज़ी तैयार होगी तो ये टूट जाएगी अगर ये पतली रहेगी तो, और मोटी होगी तो इसमें हमें पानी का यूज़ करना होगा। तो मैंने सभी को कटिंग कर लिया है। अब इसे बनाना शुरू करेंगे। तो गैस पे इसके लिए मैंने कढ़ाई लिया है, इसमें ऑयल डाला है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम हाफ टेबल स्पून काली राई डालेंगे। अगर काली राई नहीं है तो आप पीली राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें मैंने यहाँ हाफ टेबल स्पून खड़े जीरे को भी ऐड किया है। दोनों को अच्छी तरह से क्रैक होने देंगे। अब इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को मैंने कटिंग करके पहले से रखा था, उसे ऐड कर देना है। प्याज को हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। अब इसमें हमें आलू ऐड कर देना है जिसे हम लोगों ने काटा था। तो मैंने यहाँ पे आलू को भी ऐड कर दिया है। अब प्याज और आलू को अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक आलू के टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ ऐड कर देना है। तो नमक मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब सबको अच्छी तरह से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए इसे ढक देना है। तो देखिए पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और आलू हमारी लगभग पक चुकी है। अब इसमें हम मसालों को ऐड करेंगे। मसालों को हम लास्ट में ऐड करेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे पकाएंगे। तो मसालों में मैंने यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, चिली फ्लेक्स ऐड किया है आधी चम्मच, लाल मिर्च ऐड की है, चाट मसाला ऐड किया है आधी चम्मच, आधी चम्मच आमचूर पाउडर और एक छोटी चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है। लास्ट में मैंने कसूरी मेथी थोड़ी सी इसमें ऐड की है, इससे इसका फ्लेवर और टेस्टी आएगा। इसमें से एक भी मसालों को आप स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि चाट मसाला और आमचूर पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब सभी मसालों को अच्छे से आपस में मिक्स कर लेना है सब्जी में। अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ी सी पानी को ऐड कर सकते हैं। अब इसे पाँच मिनट के लिए ढककर अच्छे से पका लेना है। तो पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और सब्जी हमारी बन चुकी है। अब इसे हम ऊपर से हरी मिर्च को ऐड करेंगे।
अगर आपको स्किप करना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्च का कम इस्तेमाल करें। देखिए मैं आप लोग को नाइफ से कट करके दिखाती हूँ। हमारी सब्ज़ी जो है वो बहुत अच्छी पक चुकी है। ये देखिए, तो अब इस सब्ज़ी को हम सर्व करेंगे। तो देखा आपने कितनी आसानी से और कितनी जल्दी ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। और ये सब्ज़ी खाने में जितनी ही चटपटी है, देखने में उतनी ही लाजवाब है। तो घर पे जब भी आपको समझ में ना आए कि सब्ज़ी क्या बनाया जाए, आप झटपट ऐसे में इस सब्ज़ी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये सब्ज़ी तो बच्चों की फेवरेट बनने वाली है। मेरे भी बच्चों को ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद है और वो बार-बार डिमांड करते हैं इस सब्ज़ी की। तो आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। फिर देर किस बात की है, जाइए किचन में और इस सब्ज़ी को ट्राई करिए। और प्लीज़ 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 कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप सबको ये सब्ज़ी कैसी लगी। आप सबके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। और मेरे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। साथ ही अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो इस तरह की रेसिपीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।